Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही महत्वपूर्ण चीज़ नोज से रिलेटेड टॉपिक। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाले आपको जो नए वीडियो हैं, नई उपयोगी जानकारी है, वो मिलती रहे। फ्रेंड्स, इंसान की ज़िंदगी, इंसान की मॉर्निंग स्टार्ट होती है एक अच्छे हेल्दी नोज के साथ, जिससे अच्छे से नोज को आपको ब्रीदिंग हो सके। सो, इस नोज से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, व्हाट इज़ साइनस. क्या है ये साइनस, क्या साइनस की समस्या है, क्या इसका ट्रीटमेंट है। सो, दोस्तों, आज हम जानेंगे वो सात इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको साइनस से रिलेटेड, साइनस समस्या से रिलेटेड आपको जानना है। फर्स्ट, क्या है साइनस, क्या चीज़ है साइनस। दोस्तों, साइनस जो है वो अपना जो नोज़ है, नोज़ के दोनों तरफ यहाँ पे जो है एक अपनी जो चीक की बोन होती है, यहाँ जो फ्रंटल फोरहेड की बोन होती है, इसमें एक मधुमक्खी के स्पेस, मधुमक्खी के छत्ते की जैसे एक स्पेस होता है बोन में, जिसको साइनस सिस्टम बोलते हैं। नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़, क्या है साइनस का महत्व, what is the importance of the sinus, क्या वर्क करता है साइनस। सो, दोस्तों, साइनस जो है अपन जब नोज से ब्रीदिंग करते हैं, so entire air after the breathing that goes in the sinus, वो पूरी एयर साइनस में जाती है। वहाँ उस साइनस में उस एयर का जो एटमॉस्फेयर में अपन ने एयर ली है उसका फिल्ट्रेशन होता है, उसका प्योरिफिकेशन होता है। जो बाहर की जो एटमॉस्फेयर की जो डस्ट है, बैक्टीरिया है, जो पार्टिकल्स हैं, वो वहाँ पे ट्रैप होते हैं। और दूसरा, उस एयर के अंदर ह्यूमिडिफिकेशंस, यानी आप जून में टेम्परेचर आपका 40 है या माइनस में आप जैसे आपका टेम्परेचर है, तो अकॉर्डिंग टू द बॉडी उस एयर को करके और एयर को फिल्टर करके वो फ्रेश एयर जो है अपने सांस की नली में जाती है, लंग्स में, जिससे पूरे बॉडी में सर्कुलेट होती है। So this is the this is the value of the sinus, ये साइनस की इंपॉर्टेंस है। Third important thing, how the sinus problem is develop, कैसे साइनस की समस्या डेवलप होती है। दोस्तों, साइनस की जो समस्या डेवलप होती है उसके दो इंपॉर्टेंट कॉमन कारण हैं। पहला, आइदर द नेजल ब्लॉकेज, यानी हो सकता है कि किसी कारण से आपका जो नोज ब्लॉक है, या हो सकता है आपको क्रोनिक एलर्जी हो। इन दो महत्वपूर्ण कारणों से जो है वो साइनस की समस्या डेवलप होती है। जब किसी पेशेंट्स का जैसे कोई नाक की हड्डी टेढ़ी हो या नोज के अंदर कोई जो है एलर्जी के कारण मांस बन जाता है या और भी किसी कारण से, तो अपना जो साइनस है उसमें एयर नहीं जाने के कारण उस साइनस के अंदर जो नॉर्मली साइनस का वर्क है वो नहीं हो पाता। दूसरा, अंदर की जो अपनी म्यूकोजा है, उस साइनस की जो लेयर है वो स्वेल होके धीरे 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 और वो नोज के अंदर, नोज की कैविटी में आने लग जाती है, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में जो है वो रसोली और पॉलिप्स बोलते हैं। सो पॉलिप्स का बनना साइनस के अंदर, रसोली का बनना, ये जो है नेजल ब्लॉकेज और क्रोनिक जो है लंबे समय तक नाक की जो एलर्जी का ट्रीटमेंट नहीं होने के कारण जो है साइनस की समस्या डेवलप होती है। So this is the third thing. Fourth thing, कैसे जाने मैं साइनस की समस्या से ग्रसित हूँ? What is common symptoms of the sinus? Friends, common जो सिम्टम्स है साइनस का वो है बेसिकली नेजल डिस्चार्ज, आपके नोज से सारे दिन भर पानी आता रहेगा। सेकंड, नेजल ब्लॉकेज, आपके नोज से क्या प्रॉपर ब्रीदिंग नहीं होगी। आ, जब आप इधर की करवट सोएंगे तो इधर से सांस आएगा, इधर की करवट सोएंगे तो इधर से आएगा। एंड धीरे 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 जब ये लंबे समय तक रहती है, सो एनोस्मिया यानी नाक से खुशबू और बदबू का पता नहीं लगना, ये भी एक साइनस समस्या से रिलेटेड। चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको क्रोनिक जो है गला साफ करने की हैबिट, लाइक <coughs> यूं हॉकिंग गले को, क्योंकि नाक का के अंदर जो साइनस में जो सारे दिन भर जो फ्लूइड ट्रिकल करता है, जो पानी जो बनता है वो अपने गले में कंटिन्यू ट्रिकलिंग करता रहता है, जिसको हम पोस्ट नेजल ड्रिप भी बोलते हैं। सो, आपका बार बार जो है गले के लिए पेशेंट एंटीबायोटिक खाता रहता है, बार बार उसकी जो है आवाज़ में भी चेंजेज होना, सो ये कॉमन सिम्टम्स हैं। अगर आपको लाइक नेजल ब्लॉकेज रहता है, नाक से क्रोनिक बार बार पानी गिरता रहता है, बार बार नोज को साफ करना पड़ता है, आपको खुशबू बदबू का पता नहीं लग रहा, आपका बार बार सोर थ्रोट या गला खराब हो रहा है, maybe you develop from the sinus problems. So this is the fourth aspect. दोस्तों, फिफ्थ जो इम्पोर्टेंट जो है एस्पेक्ट है वो है क्या साइनस के प्रॉब्लम के दुष्परिणाम हैं। क्या जब साइनस की प्रॉब्लम होती है तो दोस्तों जो पेशेंट को है यूजुअली जो अपन नोज से ब्रीदिंग करते हैं तो जो नोज के द्वारा जो एयर का फिल्ट्रेशन है, प्यूरिफिकेशन है, वो लॉस्ट हो जाता है। और बेसिकली जो है आदमी को जब नोज से नेजल ब्लॉकेज के कारण जब ब्रीदिंग नहीं होती तो उसको मुंह से ब्रीदिंग होता है, वो पार्शियली नोज से ब्रीदिंग करता है, पार्शियली मुंह से ब्रीदिंग करता है। तो जो एयर का फिल्ट्रेशन और जो प्यूरिफिकेशन और जो ह्यूमिडिफिकेशन जो एयर का हो रहा था वो नहीं हो रहा था, इसलिए उसको माउथ ब्रीदिंग के कारण बार बार उसको गला ख़राब होता है या बार बार उसका गला सूखता है। वो रात को जब सोता है तो उसको माउथ ब्रीदिंग के कारण बहुत बार क्या है स्नोरिंग भी डेवलप हो जाती है, पेशेंट को खर्राटे बेसिकली आते हैं। तो ये बेसिकली उसका एक दुष्परिणाम है। दूसरा क्या है कि नोज़ के अंदर जब पोलिप्स बन जाते हैं, जब साइनस की प्रॉब्लम रहती है, बहुत बार क्या है आपके नोज़ में फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। आपने देखा था ब्लैक फंगस का तांडव कैसा हो जाता है। ऐसे ही बेसिकली क्या है कि क्रोनिक साइनस प्रॉब्लम के कारण आपको जो है फंगल इन्फेक्शन, और वो फंगल इन्फेक्शन बहुत बार जो है लाइफ के लिए एक बहुत एडवांस स्टेज में पहुंच जाता है, जिसके कारण क्या है कि आपकी जो चीक बोन और आँखों में और दिमाग में भी वो जो है वो इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाता है और जीवन के लिए घातक सिद्ध होता है। सो, ये काफ़ी सारे जो है दुष्परिणाम हैं जो साइनस प्रॉब्लम के कारण समय पे अगर उसका इलाज नहीं हो पाता तो हो पाते हैं। नेक्स्ट इम्पोर्टेंट जो है टॉपिक है, सिक्स्थ जो रिलेटेड जो है साइनस से है वो है मैनेजमेंट। आपको जब ये पता लग गया कि साइनस की प्रॉब्लम है, how we manage the sinus problem. So दोस्तों, साइनस की जो समस्या है उसको मैनेज करने के लिए पहले उसका डायग्नोसिस एंड देन उसका ट्रीटमेंट। डायग्नोसिस के लिए जब आप पेशेंट जो है हमारे पास आता है तो उसका जो है एक सीटी स्कैन और एक पेशेंट्स का कराया जाता है, नेजल एंडोस्कोपी कराया जाता है, उसका एलर्जी प्रोफाइल कराया जाता है। तो नेजल एंडोस्कोपी जो नाक पे टेलीस्कोप डाल के हम मॉनिटर पे देख लेते हैं कि भाई इसको ये नेजल ब्लॉकेज है, इसको डीएनएस है, नाक की हड्डी टेढ़ी है या नाक में रसोली है। फिर उसका एक सीटी स्कैन कराया जाता है जिससे थ्री डी जो है वो साइनस का नॉलेज अपने को पता लग जाता है कि कौन-कौन से साइनस में उसके पॉलिप है और हड्डी का जो है डेविएशन है, जो ब्लॉकेज है वो कितना मात्रा में है, कितना एक्सटेंट है, ठीक है। उसका पहले डायग्नोसिस बनता है। डायग्नोसिस के बाद में उसका मैनेजमेंट। मैनेजमेंट इसमें अगर किसी पेशेंट को अर्ली डिजीज है, यानी उसको शुरुआती अवस्था में है ओनली, बहुत सारे साइनस के अंदर पॉलिप्स नहीं बने हुए जिसके कारण बहुत ज़्यादा नेजल ब्लॉकेज नहीं है, देन उस पेशेंट्स को भी मैनेज कंजर्वेटिवली, उसको क्या है मेडिसिन से उसको मैनेज किया जाता है। उसको जो है कुछ एंटीबायोटिक्स दिया जाता है, कुछ माइल्ड स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं, कुछ जो है उसको डिकंजेस्टेंट दिया जाता है, जिससे जो नोज का जो साइनस का जो फंक्शन है वो वापस आए और जो है डिस्चार्ज कम बने और एयरवे ओपन हो। अगर किसी पेशेंट्स के सेकंड बहुत सारे पॉलिप्स बन गई, नाक कंप्लीटली ब्लॉकेज है, डीएनएस है, सीटी स्कैन में उसका डायग्नोसिस बन गया, दोस्तों उसकी एक सर्जरी होती है जिसको एफ ई एस एस यानी फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी, जिसको यूजुअली नॉर्मल लैंग्वेज में साइनस सर्जरी भी बोलते हैं, वो साइनस सर्जरी की जाती है। और उस साइनस सर्जरी के माध्यम से जहाँ जहाँ नोज में पॉलिप है उन सब पॉलिप्स को एंडोस्कोपिक दूरबीन से हटाया जाता है। दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, लोग साइनस का इलाज इसलिए नहीं करा पाते, उनको ये डर लगता है कि नाक में मेरे निशान आ जाएगा, नाक में मेरे चीरा आ जाएगा, सबको दिखेगा। दोस्तों ये जो एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी है ये टोटली एंडोस्कोप से होती है, इसमें बाहर कहीं भी कोई जो है आपको चीर फाड़ टाँका पट्टी दर्द निशान कुछ नहीं होता एंड एक सेफ सर्जरी है and under anaesthesia, but basically in experience hand में हो जहाँ सारी सुविधाएं हो, सो ऐसे उसमें कहीं कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होता अगर डॉक्टर और पेशेंट दोनों ठीक हैं।
सो, दोस्तों ये इसका मैनेजमेंट है साइनस प्रॉब्लम का। एंड जो सेवेंथ जो इम्पोर्टेंट जानकारी है वो है इसका बेसिकली प्रिवेंशन, कि कैसे एक बार आपको साइनस समस्या डेवलप होगी तो उसका प्रिवेंशन बेसिकली कैसे किया जाए। सो प्रिवेंशन में दोस्तों जो है आपको रूटीन आपका ईएनटी चेकअप होना चाहिए। आपका ईएनटी चेकअप में आपकी जब नेजल एंडोस्कोपी डॉक्टर करता है तो आपको उसमें अगर कोई सुझाव दिया है कि आपको कोई नेजल ब्लॉकेज का कारण है, लाइक द डीएनएस है या व्हाटएवर जो भी है, उसको करेक्ट कराना चाहिए। जो पेशेंट क्रोनिक एलर्जी के हैं, जिनको बार बार एलर्जी रहती है, उसको एलर्जी का प्रॉपर मैनेजमेंट होना चाहिए। एलर्जी के प्रॉपर मैनेजमेंट में क्या है, पहला एक कुछ मेडिकेशन चिकित्सक के द्वारा आपको जो दी गई है उसको आप फॉलो करो, आप उसको कंटिन्यू करो। आपकी जो दवा चल रही है अगर आप ठीक हैं तो उसको टैपर करो, धीरे धीरे करके उसको अल्टरनेट डे करना होता है। और आजकल एक एलर्जी प्रोफाइल और जो टेस्ट करा के ये भी पता लगा लिया जाता है कि आपको कौन-कौन सी चीज़ से एलर्जी है, जिससे अपनी रूटीन लाइफ में उन चीज़ों को आप अवॉइड कर सको। और एक जो है वो एडवांस फैसिलिटी और होती है जो बहुत सारे लोगों में कामयाबी है कि जैसे आपको किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा एलर्जी आ रही है तो उसकी वैक्सीन बनती है, इम्यूनोथेरेपी बनती है, वो आपको ड्रॉप ड्रॉप करके या इंजेक्शन के माध्यम से भी आपको लेना होता है, जिससे आपको आगे जो है बार-बार वापस एलर्जी नहीं हो, आपके ब्लड में एंटीबॉडी डेवलप हो, जैसे अपन ने कोविड की वैक्सीन नहीं लगाई। और दूसरा आदमी को खुद को जो है अपने जहाँ पे वो काम कर रहा है, कोई फैक्ट्री में वर्कर है या कोई ऐसा जहाँ पे बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी गर्दे का काम है, वहाँ पे मास्क लगाना चाहिए। और कोई भी जो पेशेंट है जिसको जिस चीज़ से एलर्जी है उसके लिए उसको बचाव करना चाहिए। स्मोकिंग जो है वो एक इम्पोर्टेंट है, उससे भी अपने को बचाव करना चाहिए। बहुत ज़्यादा चिल्ड चीज़ें जो जिनको एलर्जी है, जिनको फ्रिज का पानी, आइसक्रीम है, वो बहुत ज़्यादा चिल्ड चीज़ें वो नहीं ले। बट ऐसा भी नहीं है कि वो जो है फ्रिज की कोई चीज़ नहीं खा सकते, उसको क्या है फ्रिज के बाहर थोड़ा सा नॉर्मल होने तक उसको आप जो है वो ले लीजिए। सो दोस्तों ये थी सात इम्पोर्टेंट जानकारियाँ साइनस से related. So I hope that these all information is useful for you. So please share these all information with your friends, with your family members and your colleagues, just to create awareness about the uh, sinus problems. Thank you.